हलो फ्रेंड इस वीडियो में बात करेंगे एक्सपेक्टेड नंबर ओफ वाइकेंसी इन एस्बियाई प्यो प्लाइट टुन्टी टुन्टी टु के बारे में तो जैसा कि आपको पता कि SBI klaar का नोटिफिकेशन बहुत ही जल अप्लाइल के मंत में एक्सपेक्टेड आए तो इसमें एकस्पेक्टेड नंबर ओफ वैकेंसी कितनी देखने को मिल सकती है तो एकस्पेक्टेड नंबर ओफ वैकेंसी निर्भार करेंगे तो उसी साब से SBI Clark 2022 में आपको vacancies देखने को मिलेंगी अगर हम 2016 से बात करें तो 16 में 8000 vacancies आई थी और 18, 19, 20 में भी 8000 vacancies SBI Clark में देखने को मिली थी और बात करें 2017 की तो 2017 में merger की बादे से SBI Clark का recruitment नहीं हुआ था तो इस साल जो vacancies expected है वो 6K से लेकर 7K के round आपको vacancies देखने को मिल सकती है और सभी state में vacancies आएंगी statewide एक decent vacancies आपको देखने को मिलेंगी और बात करें अभी जो SBI Clark में जो working clerk है जो अभी तक recruitment SBI Clark में हुआ है वो 37,000 हो चुका है तो 2016 से तो इसमें से जो SBI Clark जितनी vacancies release करता है लगबग लगबग उतने ही candidate उसमें लिये जाते हैं बागी कुछ candidate की अगर कमी पड़ती है तो waiting list से candidate से लेक्ट हो जाते हैं तो बात करें जितनी vacancies declare की जाती हैं लगबग लगबग 90 to 95 percent vacancies fill हो जाती हैं तो इस साल की मैंने expected vacancies बता दी अब बात करते हैं SBI PO की expected number of vacancies की SBI PO में 2000 vacancies ही 2000 vacancies ही हर साल आती है और इस बार भी आपको vacancies देखने को मिलेंगी और इसका जो notification expected है वो mid year में expected है राउंड जुलाई अगस्त के राउंड आपको SBI PO का 2022 का notification देखने को मिलेगा दोनों ही notification आएंगे इसलिए आपको wait नहीं करना अभी से preparation करनी है जिससे आपका basic strong होगा उस हिसाब से आप लोग SBI PO में भी अच्छा perform कर पाएंगे बस क्या करना है आपको SBI PO में प्री का मौक भी देना है और जब आपका प्री में selection हो जाए उसके बाद mains के मौक भी देने और even आप पहले भी mains के मौक दे सकते हैं वीकली basis पर तो यह रही 2022 की expected vacancies और दोनों के notification आपको देखने को मिलेंगे और अगर आपको वीडियो में information अच्छी लगी तो वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करना ना भूले थैंक्यू आने वाले दिनों में भी मैं इससे related videos आपको चैनल पर देता रहूंगा तो अगर अच्छा लगता तो इसको subscribe करना ना भूले थैंक्यू